Ram Ram, जय हिंद। देखो, जब भी हम SSC के एग्ज़ाम को टारगेट करने की बात तुम लोगों से करते हैं, जब भी हम SSC की बात करते हैं, तो हमने तुमने देखा होगा कि मेरी बहुत सारी वीडियोस में तुम हमेशा ये पाओगे कि हम छः महीने के लिए ही बताते हैं तुम्हें कि तुम्हें सिर्फ छः महीने तैयारी करनी चाहिए। अब देखो होता क्या है, जब SSC की तैयारी तुम छः महीने शिद्दत के साथ कर लेते हो, ठीक है, जब छः महीने SSC की तैयारी तुम शिद्दत के साथ कर लेते हो, यकीन मानो या तो 99% तुम्हारा सिलेक्शन तय होता है, नहीं भी तय होता है तो ये तुम मान के चलो अगले अटेम्प्ट में तुम्हारा कंफर्म है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखो, जब हम छः महीने की बात करते हैं तो हम छः महीने के डेडिकेशन की बात करते हैं, ठीक है। और डेडिकेशन का मतलब क्या होता है कि तुम्हारे पास दूसरे काम नहीं होने चाहिए, फिर तुम्हारे पास दूसरे काम नहीं होने चाहिए। मतलब कि जब तुम एक बार तुमने ये देखो, तुमने ये गोल जब बना लिया है कि तुम्हें छः महीने के लिए सिर्फ SSC की तैयारी करनी है, तो तुम्हारे दिमाग में दूसरी चीज़ें नहीं चलनी चाहिए। क्योंकि क्या होता है, तुम उसको मैनिफेस्ट करते हो। मैनिफेस्ट का मतलब जो चाहो वो मिलता है, उसकी बात हम कर रहे हैं। तो जब SSC को तुम मैनिफेस्ट करने लग जाते हो छः महीने के लिए, वो चीज़ें अचीवेबल हो जाती हैं, तुम अचीव कर ले जाओगे। प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि छः महीने नाइन्टी परसेंट लोग कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। हंड्रेड परसेंट बात हमने बहुत से लोगों को देखा है, मैं एग्जाम्पल बताते इसलिए हम तुम्हें समझा पाते इतने डिटेल में, क्योंकि मेरे पास उसके एग्जाम्पल होते हैं। कोई भी आदमी, तुम हम किसी की भी बात कर रहे हैं, छः महीने के लिए कंसिस्टेंट हो ही नहीं पाता है छः महीने लगातार। क्यों? क्योंकि उसके पीछे रीज़न होता है। छः महीने के बीच में उसके पास कुछ ऐसे काम आ जाते हैं, या फिर कुछ प्रेम संबंध की बात हो जाती है, या कुछ भी ऐसी चीज़ें हो जाती है जहाँ पे वो अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाता है। तो वहां से क्या होता है कि जैसे ही तुम अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व हुए, तुम्हारा वो जो मैनिफेस्टेशन का प्रोसेस है, जो कि तुम उसको अचीव करने का सोच पा रहे हो, वो टूट जाता है। अब उससे होता यह है कि तुमने तैयारी दो महीने बहुत रगड़ के करी, चार महीने तुमने ऐसे नॉर्मल तैयारी करी, फिर तुम कहते हो नौकरी नहीं लग रही है। तुम्हें छः महीने के लिए उस टाइम जोन में, जो छः महीने का टाइम जोन है, उसमें उस जोन में जाना पड़ेगा जहां पे तुम SSC के अलावा कुछ सोच नहीं पा रहे हो। कुछ लोगों को ये लगता है कि इतना करने की क्या ज़रूरत है। देखो, SSC मानते हैं कि मतलब पेपर ठीक ठाक आता है, इतना भी टफ नहीं आता है, बट इतना भी आसान नहीं आता कि हर कोई निकाल ले जाएगा इसे। तो छः महीने तुम्हें उस प्रोसेस में इन्वॉल्व होना पड़ेगा, छः महीने के लिए तुम्हें उस जोन में खुद को रखना पड़ेगा जहां से तुम बाहर मत आओ। हम बिल्कुल दिल से रिक्वेस्ट कर रहे हैं ये सब तुम लोगों से कि छः महीने के लिए उस प्रोसेस से मत निकलो बाहर बिल्कुल भी, किसी की भी कीमत पे, क्योंकि वो जो छः महीने है ना, वही छः महीने तुम्हारा सिलेक्शन कराएंगे, और नहीं भी सिलेक्शन कराएंगे तो अगले जो नेक्स्ट अटेम्प्ट तुम्हारा होने वाला है, मान लो उस अटेम्प्ट में नहीं हुआ तो जो नेक्स्ट अटेम्प्ट तुम्हारा होने वाला है उसमें तुम्हें जो हंड्रेड परसेंट सफलता है वो यहाँ पे दिलाएगा। लेकिन छः महीने के लिए तुम्हें एटलीस्ट उस जोन में जाना पड़ेगा, छः महीने के लिए एटलीस्ट तुम्हें उस आ, मतलब उन चीज़ों के आसपास रहना पड़ेगा जहाँ से तुम उसको मैनिफेस्ट कर पाओ, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, छः महीने का मतलब छः महीने। अगर तुम्हें आ, कुछ चीज़ें छोड़नी पड़ रही हैं, गो फॉर it, छः महीने के लिए छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद सब चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं। लेकिन अगर तुम ये कर रहे हो कि छः महीने में तीन महीने पड़ा, तीन महीने नॉर्मल चल रहा है, वापस से तुम्हें जीरो से शुरुआत करनी पड़ेगी, इस बात को मान के चलो। Ram Ram, जय हिंद।